अजे देवगन इन दिनों अपनी अपकामिंग फिल्म भुच दे प्राइड आफ इंडिया की शूटिंग में बिजी हैं आपको बता दें कि भुच दे प्राइड आफ इंडिया की कहानी 1971 में हुए इंडिया पाकिस्तान वॉर की दास्तान पर बेस्ट है इस फिल्म में अजे देवगन सेना के जवान विजे कारनिक का किरदार निभाते नजर आएंगे विजे 1971 में भुच एरपोर्ट की इन चार्श थे और विजे कारनिक की ये कहानी उस युद की सबसे दिल्चस्प कहानियों में से एक है क्योंकि तब गुचरात के भुच में विजे कारनिक ने वहां की इलाकई महिलाओं की मदद से इनिन एरफोर्स की एर स्ट्रिप को ठीक कर दिया था और इसे भारत का पुर्ल हाबर मोमेंट भी कहा जाता है और अब इस फिल्म के सेट से अजे देवगन का लुक भी लीग हो चुका है जिसमें अजे आपको एर फोर्स आफिसर की अफ्तार में नजर आ रही है पिचर देखकर लग रहा है कि शायद ये किसी सॉंग की शूटिंग चल रही है क्योंकि इस पिचर में कुछ लेडी इस नगाड़ा बजाती नजर आ रही है तो वहीं अजे देवगन अपने सीन के लिए रेडी हो रही है आपको बता दें कि वैसे तो इससे पहले भी अजे देवगन को आप कई वाट ड्रामा फिल्मों में देख चुके है मगर ये पहली बार है जब अजे किसी फिल्म में एक एरफोर्स ओफिसर का किरदार निभाते नजर आएंगे इतना ही नहीं इस फिल्म की शूटिंग हैदराबाद में हो रही है इस फिल्म में अजे देवगन के अलावा संजे दच, सुनाक्षी सिना और परिनीती चोपडा जैसे स्टार्स की नजर आने वाले है हाला कि ताजा रिपोर्ट्स की माने तो फिल्हाल फिल्म की शूटिंग मान भी जिले में शुरू होने वाली है जहां अजे देवगन का एक इंट्रोडक्टरी सीन शूट किया जाना है साथ ही एक धम्मा के तार आक्षन से भरपूर क्लामिक सीन भी शूट किया जाएगा और ये शूटिंग करीब 20 से 25 दिन चलेगी इस हाई वोल्टेज अक्षन सीन की शूटिंग के लिए बुलगेरिया और वियतमान से टीम बुलाई गई है और इस अक्षन सीन को दिगज अक्षन कुरियोगरफर पीटर हैं धरेक करेंगे वल अभिशेक दुधेया के डिरेक्शन में बन रही ये फिल्म 14 अगस 2020 को रिलीस होगी तो भाई अजे के फैंस आपको कैसा लगा भुश्ट प्राइड ओफ इंडिया से उनका ये लग जरूर शेर कीजे का आपनी राए कमेंट सेक्शन में Bollywood की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्स्क्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूद को and yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोमेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं